नमस्ते, प्रणाम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सभी लोग इस कोरोना महामारी के बीच में भी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जहां भी होंगे खुश होंगे। सबसे पहले हिंदुओं के महापर्व छठ पर्व की आप सभी को हार्दिक शुभकामना। माता रानी आपको खुश रखें, सलामत रखें। जैसा कि नवरात्रा ख़त्म हुआ है, नवरात्रा ख़त्म होने के बाद अभी छठ का काम शुरू हुआ है। छठ के बाद लगन शुरू हो रहा है, तो लोकगीत का भी काम ज़ोरों शोरों से हो रहा है। अच्छी ऑडियो अच्छी वीडियो बनाने के लिए Jai Ganga recording studio आप जानते हैं कि पहले से भी अच्छा काम करती आ रही है। हमारे यहाँ हिन्दी, पंजाबी, भोजपुरी, मैथिली, नेपाली हर भाषा की अच्छी क्वालिटी में ऑडियो और वीडियो बनाई जाती है आपके बजट में, कम से कम बजट में। जैसा कि आप जानते हैं कि दूर दराज से आने वाले जो दिल्ली से बाहर से आते हैं और उनके रहने सहने की सुविधा फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे स्टूडियो में दी जाती थी, दी जाती है। तो आप कहीं से भी अगर आते हैं तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। दो दिन, तीन दिन, चार दिन जो आपके ऑडियो वीडियो बनाने में समय लगते हैं उतना दिन आप हमारे यहाँ रुक सकते हैं, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। अगर कोई आपका दिल्ली में अपना नहीं है तो, क्योंकि अगर कोई आपका अपना है तो आप वहाँ जाइए, नहीं है आपको कोई परेशानी है तो आप हमारे पास भी रुक सकते हैं। तीन दिन चार दिन में आपका अच्छा क्वालिटी में ऑडियो, अच्छा क्वालिटी में वीडियो हम बना के देते हैं, अच्छी कंपनी से रिलीज़ करा के देते हैं। क्योंकि एक अच्छा गाना बनाने के लिए सबसे पहले ज़रूरत होती है एक अच्छे लिरिक्स की, अच्छे गाने की, उसके बाद उसकी गाने की अच्छी म्यूज़िक की, अच्छी म्यूज़िक बनने के बाद उसकी ज़रूरत होती है अच्छे वीडियो की। सब कुछ जब अच्छा हो जाता है उसके बाद में आपको ज़रूरत होती है एक अच्छे यूट्यूब चैनल से आपके गाने को रिलीज़ करने की। क्योंकि मार्केट में क्या है कि बहुत लोग कम पैसे में छोटे छोटे चैनल पे आपका गाना रिलीज़ कर देते हैं, आपका गाना चलता नहीं है। क्योंकि छोटा और बड़ा ये होता है चैनल कि जो आपको सपोर्ट करते हैं, जो आपके गाने पे ध्यान देते हैं, वो बड़ा है आपके लिए। चाहे वो बहुत बड़ी कंपनी नहीं भी है, छोटी कंपनी भी अगर आपको कोऑपरेट करती है वहाँ से आपका भला हो सकता है। लेकिन वहाँ से कभी भला नहीं होगा जहाँ जो कंपनी आपको कोऑपरेट नहीं करती है। बड़ा चैनल होना बहुत बड़ी बात नहीं है। बड़े चैनल होने के साथ साथ बड़ा दिल होना चाहिए, जो हम नए सिंगर को, जो आप नए सिंगर हैं, आपको प्रमोट किया जाए, आप पे मेहनत किया जाए। क्योंकि पैसा आपका लगता है और कमाती कंपनी है और आपको कुछ फ़ायदा भी नहीं मिलता है, तो इसके लिए कंपनी को भी ध्यान देना चाहिए, लोगों तक पहुंचे, जिससे कि आपका मनोबल बढ़े। कुछ लोगों का सवाल होता है कि कुछ फ़ोन आते हैं कि मैं बहुत गरीब हूँ, तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि देखिए, गरीब हो या अमीर हो, गरीब अमीर में कोई अंतर नहीं होता है, सभी इंसान होते हैं। और जो गाना बनाने में जो चार्ज लगता है वो तो लगता ही लगता है। ये चीज़ नहीं है कि अमीर के लिए ज़्यादा लगेगा या गरीब के लिए कम लगेगा।
लोग गरीबी के नाम पे कि हम गरीबों की मदद करेंगे, उस पर आपको बेवकूफ़ बना दिया जाता है कि हाँ आइए हम आपकी मदद करेंगे। एक चीज़ बताइए, आप जिस गांव में रहते हैं एक दिन के लिए कोई आपको खिला सकता है, दो दिन के लिए खिला सकता है, क्या जीवन भर कोई गरीब को खिलाता है? नहीं खिलाता है। आपको अपने कदम, अपने मेहनत से ही आगे बढ़ना होता है। तो कोई मदद नहीं करता है, बल्कि आपका पैसा जो है उसी से कोई काम करके देता है, चाहे अच्छा बना के दे या आपका बुरा बना के दे। तो आप धोखाधड़ी से बचे जो मार्केट में हो रहा है गरीबों के नाम पे, आपको गरीब समझ के कि हाँ आइए गरीबों के लिए स्पेशल सुविधा है, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए, दो रुपया कम या दो रुपया ज़्यादा लगते हैं किसी काम में, ऐसा ये हो सकता है, लेकिन ये नहीं हो सकता है कि कोई आपका एकदम इतना कम में काम कर दे गरीब समझ के, ऐसा कुछ नहीं होता है। भोजपुरी गाना बनाने में कम से कम छः हज़ार रुपया कॉस्ट मिनिमम आता ही आता है, नई म्यूज़िक पे ऑडियो और नई म्यूज़िक पे अच्छी वीडियो करने में कम से कम। इसमें नो डिमांड होता है, लेकिन अच्छा म्यूज़िक आपको हम करके देते हैं, अच्छी वीडियो करके देते हैं और अच्छे कंपनी से रिलीज़ कराते हैं, तो उसका रिलीजिंग चार्ज भी आपको एक्स्ट्रा लगने लगते हैं। कुछ कंपनियां नहीं लेती हैं, कुछ कंपनियां लेती हैं, तो जहां से नहीं रिलीजिंग लगता है वहां से आपका नहीं लगता है, जहां से रिलीजिंग कंपनी लेती है वहां आपको रिलीजिंग देना पड़ता है, या हम आपका ऑडियो वीडियो बना के आपको दे देते हैं, आप स्वयं भी जाकर रिलीज़ करा सकते हैं, जिससे कि आपको ये ना लगे कि हाँ मेरे साथ कुछ गलत हो रहा है या रिलीजिंग लगता है नहीं लगता है, ये चीज़ आपका टेंशन दूर हो जाएगा। तो उसके लिए टेंशन नहीं लेना है, जो भी होगा फैक्ट होगा, जो भी होगा सत्य बोलेंगे कि आपको काम में कोई दिक्कत नहीं हो। दूसरा क्या है कि भोजपुरी गाना तभी अच्छा होता है जब उस गाने के हिसाब से उस गाने का म्यूज़िक बनता है। ये नहीं है कि म्यूज़िक कुछ और कह रहा है, गाना आपका कुछ और डिमांड कर रहा है और वीडियो कुछ और हो रहा है, तो ये जब तक सबका एक मेल नहीं होता है, कॉम्बिनेशन नहीं होता है, तब तक, जब तक कॉम्बिनेशन नहीं होगा ये तीन चारों चीज़ों का, जैसे अच्छा लिरिक्स नहीं होगा, उसके हिसाब से म्यूज़िक नहीं होगी, उसके हिसाब से वीडियो नहीं होगा, उसके हिसाब से अच्छे चैनल पर रिलीज़ नहीं होगा, तब तक आपका गाना यूट्यूब पे वायरल नहीं होता है। दूसरा कंटिन्यू, जब आप कोई भी मार्केट में, चाहे कोई भी फील्ड हो, संगीत हो या कोई भी, किसी भी चीज़ में जब तक आप कंटिन्यू काम नहीं करते हैं, कंटिन्यू प्रोजेक्ट नहीं देते हैं, तब तक आपका बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं आता है। तो आप अगर मार्केट में आना चाहते हैं, कुछ बड़ा करना चाहते हैं, कुछ बेहतर करना चाहते हैं, तो सबसे पहले याद रखें कि आपको कंटिन्यू मार्केट में रहना होगा। कम प्रोजेक्ट करें, एक दो करें महीने में, लेकिन करें, इससे ही आप मार्केट में बने रहेंगे। क्योंकि आप कंटिन्यू नहीं रहेंगे तो आपके अपने लोग भी आपको भूल जाएंगे, तो फिर कौन शेयर करेगा आपको। इसलिए कंटिन्यू बने रहिए। हमारा एड्रेस है, हमारा पता है स्टूडियो का, अक्षरधाम मेट्रो स्टेशन के पास, पांडव नगर डी पार्क, डी पचहत्तर, प्रथम मंजिल।
तो आप कहीं से भी आते हैं, जैसे आनंद विहार उतरते हैं दिल्ली में, नई दिल्ली उतरते हैं, पुरानी दिल्ली या हज़रत निज़ामुद्दीन कहीं भी उतरते हैं, तो वहाँ से आप या तो मेरे पास कॉल करिए, कॉल करने के बाद जो है हम आपको लोकेशन भेज देंगे, उस हिसाब से भी आ सकते हैं, या आपको मैंने जो एड्रेस बताया है उसको लिख लीजिए, एकदम आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ऑटो वाले को बताएंगे या कैब वाले को, वो आपको पहुंचा देंगे। दिक्कत होती है आप हमको मैसेज करिए, हमसे ऑटो वाले को या गाड़ी वाले को बात करा दीजिए, आप नॉर्मली पहुंच जाएंगे। तो मेरा मोबाइल नंबर है छियानवे चार छत्तीस तैंतालीस दो छत्तीस। मेरा दूसरा नंबर है सत्तर छः पचपन तैंतालीस दो छियालीस। आप जब भी चाहें इस पर मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप कॉलिंग कर सकते हैं, नॉर्मल कॉलिंग कर सकते हैं। हमारा किया हुआ सबसे पहले आप अपने पास गाना मंगाइए, आप उससे संतुष्ट होइए, संतुष्ट होने के बाद तब आपको लगता है कि मेरे यहाँ आपका अच्छा काम होगा तो आइए, क्योंकि पहला है आपका विश्वास। जब आपको विश्वास होगा तभी कहीं काम कराने जाइए, ऐसे खामखा कहीं पे टाइम पास करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे यहाँ अच्छा काम होता है, अच्छा ऑडियो अच्छा वीडियो बनता है, अच्छे चैनल से आपका गाना रिलीज़ किया जाता है, जिससे कि कुछ आपके लिए बेहतर हो सके। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, प्रणाम।